व्यवहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग। आज हम सीखेंगे व्यवहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग, यानी application of equations in real life. अब तक हमने समीकरणों को हल करना सीखा। आइए एक उदाहरण की मदद से इसे स्मरण करें। समीकरण तीन एक्स घटा चौदह बराबर चौंतीस को हल करके x का मान निकालिए। चलिए इसे स्थापन्न विधि यानी ट्रांसपोज मेथड से हल करते हैं। दिए गए समीकरण में चर x का पद तीन एक्स LHS में है, जिसमें से चौदह घटाया जा रहा है। चौदह को RHS में स्थापन्न यानी ट्रांसपोज करने पर वह चौंतीस से जमा हो जाएगा, जिससे हमें समीकरण में बाएं पक्ष में तीन एक्स और दाएं पक्ष में चौंतीस जमा चौदह मिलेगा। चौंतीस जमा चौदह होता है अड़तालीस। अब हमें मिलेगा तीन एक्स बराबर अड़तालीस। LHS में तीन एक्स के साथ गुणा हो रहा है तो RHS यानी 48 को हम तीन से भाग करेंगे, जिससे हमें मिलेगा x बराबर अड़तालीस बटा तीन। अड़तालीस बटा तीन होता है सोलह। अतः x बराबर सोलह दिए गए समीकरण का हल है। इस पाठ में हम देखेंगे कि समीकरणों को हम अपने दैनिक जीवन में कैसे प्रयोग कर सकते हैं। मान लीजिए आप क्रिकेट में अपनी टीम के आखिरी बल्लेबाज हैं। दूसरी टीम ने कुल 150 रन बनाए और अभी तक आपकी टीम ने 112 रन बनाए हैं। तो आपको अपनी टीम को जिताने के लिए कितने रन की जरूरत होगी? क्या आप इस स्थिति को बीजगणितीय रूप में दर्शा सकते हैं? चलिए साथ मिलके करते हैं। मान लीजिए आपको x रन बनाने की जरूरत है। X यहाँ एक चर है जिसका मान हमें अभी नहीं पता। अगर दूसरी टीम के रन 150 हैं, तो खेल बराबर करने के लिए आपकी टीम को कुल 150 रन चाहिए होंगे, लेकिन खेल को जीतने के लिए एक सौ इक्यावन रन चाहिए होंगे। इस स्थिति को बीजगणितीय रूप में दर्शाते हुए हमें एक समीकरण मिलेगा। आपकी टीम के बनाए गए रन जमा आपको जितने रन बनाने हैं बराबर एक सौ इक्यावन, यानी 112 जमा x बराबर एक सौ इक्यावन।
X का मान निकालने के लिए हम इस समीकरण को हल करेंगे। यहाँ हम 112 को स्थापन्न करेंगे, जो बाईं से दाईं तरफ जाने पर घटा 112 हो जाएगा और हमें मिलेगा x बराबर एक सौ इक्यावन घटा 112। एक सौ इक्यावन घटा 112 होता है उनतालीस, जिससे हमें मिलेगा x बराबर उनतालीस। इस समीकरण के LHS में x का मान उनतालीस डालने पर हम देख सकते हैं कि यह हल सही है। अतः आपको खेल जीतने के लिए उनतालीस रन चाहिए होंगे। तो दोस्तों, आज हमने सीखे व्यवहारिक स्थितियों में समीकरणों के अनुप्रयोग। अगली वीडियो में हम इससे जुड़े कुछ और उदाहरण करेंगे। धन्यवाद।